जो रामलला की मूर्ति रखी गई वो षड्यंत्र के तहत रखी गई। ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, मेरा जजमेंट नहीं है। राम मंदिर का जिक्र करना बाबरी मस्जिद की जरूरत क्यों है?
आपने कहा ना धर्म को खालपेल नहीं पाऊंगा
बिना इस्लाम के जिक्र के एक सेंटेंस बोल दे तो
कि मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई है, सरासर झूठ। उसी भाई का नाम जानते क्या था? अब्दुल बरकत। अब्दुल बरकत को तो रोशनी 49 में दिख गई थी, 2024 तक नहीं दिख रही। अब सुनिए, जिसे कहते हैं नया मुल्ला प्याज ज्यादा खाता है या गैर मुल्ला प्याज ज्यादा खा रहा है और आंसू निकलवाने
जो व्यक्ति बाबरी मस्जिद को ध्वस्त करने की बात करता है वो तो सेकुलर हो गया और अयोध्या कम्युनल हो गई।
हमारा राम मंदिर तो अभी पूरी तरीके से बना ही नहीं है, तो ये बीजेपी का क्या प्रोपेगेंडा है?
तो मैं ये पूछना चाहता हूँ, जो राम मंदिर के फैसले आने से पहले जो दंगे होते थे वो अब राम मंदिर के फैसले आने के बाद एक भी दंगा किसी ने नहीं सुना।
टेलीविजन चैनल बहुत हो गए ना, पकड़े जाते हैं, जेल जाते हैं, पहले नहीं पकड़े जाते।
ये सुनिए, नहीं भैया, नहीं भैया, नहीं सुनिए।
अपने टेलीविजन टाइम पर सबसे बड़ी टिप्पणी है इनकी कि आज का मीडिया ज्यादा कारगर और इफेक्टिव है।
डिबेट बहुत ही शानदार होने वाली है। आज की वीडियो में अपने आप को वरिष्ठ पत्रकार कहने वाले आशुतोष की बड़ी अच्छी तरह से बैंड बजने वाली है, क्योंकि sudhanshu trivedi उनको फैक्ट के साथ बड़े अच्छे से धो डालते हैं और पब्लिक भी अच्छे से धो डालती है। तो आज की वीडियो बहुत ही शानदार और मज़ेदार होने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की डिबेट।
तीन चीजों का जिक्र है उस सुप्रीम कोर्ट के उस जजमेंट में। पहली चीज, 1949 में जो रामलला की मूर्ति रखी गई वो षड्यंत्र के तहत रखी गई। ये सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट है, मेरा जजमेंट नहीं है। बाबरी मस्जिद जो गिराई गई उसको अपराध बताया गया, ये मेरा कहना नहीं है, तो सुप्रीम कोर्ट का कहना है। पढ़ ली, सारे बच्चों को पढ़ना चाहिए उसको। और यह भी कहा गया कि वहां किसी मंदिर को तोड़ के मस्जिद नहीं बनाई गई। वहां मैं अपनी बात कह लूं, है ना,
हाँ, इसीलिए मैंने हाथ उठाया, आपको रोका।
मस्जिद आपने उल्टा बोल दिया।
हाँ, मैंने कहा मस्जिद को, किसी मंदिर को तोड़ के मस्जिद नहीं बनाई गई, इसके सबूत नहीं मिले।
अच्छा, पहले वाला, हाँ।
वहां इस तरीके के जरूर है कि कुछ देवी देवताओं को कुछ मिले। ये तीन चीजें सुप्रीम कोर्ट ने, मैंने तो नहीं कही। आप पिछले 40 साल से लगातार कैंपेन कर रहे हैं कि बाबरी मस्जिद को राम मंदिर को तोड़ के बनाया गया और राम मंदिर को तोड़ के, अरे सुप्रीम कोर्ट ने आपके झूठ को पकड़ के लोगों के सामने रखा, मैंने तो नहीं रखा है। मैं अगर कह दूं तो आप मुझे जेल भेज देंगे, मेरे खिलाफ FIR दर्ज कर देंगे। ये तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि बाबरी मस्जिद गिराना अपराध है। दूसरी बात, मैं एक बात कभी समझ नहीं पाता हूं कि अगर हिंदू धर्म का अगर जिक्र करना है तो शरिया के बारे में बात करने की जरूरत क्या है? राम मंदिर का जिक्र करना है बाबरी मस्जिद की जरूरत क्यों है?
अरे आपने कहा ना धर्म को खालपेल नहीं करना।
सत्यमेव जयते को आप तय कर लीजिए कि आपकी संस्कृति का हिस्सा या धर्म का हिस्सा है। आप तय नहीं करना, आपको हमेशा हिंदू और मुसलमानों को लड़ाना है। इसलिए आप 100 बातों में से 75 बातें आप इस्लाम को लेकर कहते हैं, और हिंदू धर्म की बात करनी तो आप मुझसे बात करिए ना। आप शंकराचार्य के बारे में बात करिए, आप कबीर के बारे में बात करिए, आप तुलसी के बारे में बात करिए, आप वेद के बारे में बात करिए, उपनिषद के बारे में बात करिए।
हाँ, आप जवाब दें।
तो बिना इस्लाम के जिक्र के एक सेंटेंस बोल दे तो
करता हूं,
सुधांशु जी
मैं बात मानूं। बिना
देखिए
रुको जरा, सबर करो, बोला धक्का बुक्की नहीं करने।
उनका बहुत साफ इन्होंने कह दिया कि धर्मनिरपेक्षता की बात एक ही धर्म को समझाना है, बाकी का तो पूरा मान लेना है। इसलिए इस्लाम में शरीयत है, कोई फर्क नहीं पड़ता, वो कोई फर्क नहीं पड़ता।
फिर इस्लाम आ गया।
नहीं, इसलिए मैं बोल रहा हूं, इसी ने आपने कहा ना, मैं यही कह रहा हूं बिल्कुल।
यही मैं कह रहा हूं, बिना इस्लाम के, बिना शरीयत के या हिंदू धर्म के बारे में बात ही नहीं कर सकते आप।
अब अपने ढंग से सर, आप शांत रहेंगे।
हिंदू धर्म के बारे में बात नहीं, मैं आपसे कह रहा हूं, मैंने आपको चुनौती दी है कि आप बिना इस्लाम का जिक्र के हिंदू धर्म का जिक्र करिए।
ठीक है, अपनी अपनी बारी में। शाउटिंग मैच नहीं, आज तक पे, आज तक पे आशुतोष जी, आज तक पे शाउटिंग मैच नहीं, let him speak.
हिंदू धर्म दुनिया का एकमात्र धर्म है जिसमें कोई कन्वर्जन का कॉन्सेप्ट नहीं है, इसलिए हिंदू धर्म की बात कर रहा हूं और मैं हिंदू धर्म की बात उतार रहा हूं।
फिर कन्वर्जन आ गया, फिर कन्वर्जन आ गया। देखिए,
सुनिए, हमने दुनिया में कभी इन्वेजन नहीं किया, ये तो हिंदू धर्म के बोल रहा हूं ना। अब जवाब देता हूं जो इन्होंने कहा, होकर स्वतंत्र मैंने कब चाहा मैं कर लूं जग को गुलाम, मैंने तो सदा सिखाया है अपने मन को करना गुलाम, अपने को जीतो। गोपाल राम के नामों पर कब मैंने अत्याचार किया, कब दुनिया को हिंदू करने घर घर में नरसंहार किया। कोई बतलाए काबुल में जाकर कितनी मस्जिद तोड़ी, भूभाग नहीं शत शत मानव के हृदय जीतने का निश्चय, हिंदू तन मन हिंदू जीवन, रग रग हिंदू मेरा परिचय। यह है हमारा असली हिंदू। अब इनका बात बताता हूं। सुप्रीम कोर्ट ने कहीं नहीं कहा कि मंदिर तोड़ के मस्जिद बनाई गई, सरासर झूठ।
उनको पूरा कर लीजिए, I come to you, promise.
सुप्रीम कोर्ट ने यह बोला कि 12वीं शताब्दी में वहां पे मंदिर था, इसका कोई सबूत नहीं मिलता। 12वीं शताब्दी में 1000 साल पहले का आर्कियोलॉजिकल एविडेंस, डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है। और अगर आर्कियोलॉजिकल एविडेंस की बात कहेंगे तो 6 दिसंबर 92 से पहले वहां पे कोई ढांचा था, इसका आज कोई आर्कियोलॉजिकल एविडेंस नहीं, सिर्फ डॉक्यूमेंट्री एविडेंस है। यह इन्होंने झूठ बोला। तीसरी बात, 1949 की बात कही तो सुप्रीम कोर्ट ने उसके आगे क्या बोला, 49 को वहां मूर्तियां स्थापित होने के बाद कोर्ट की परमिशन से तो पूजा चलती रही, तो सारे कोर्ट के निर्णय गलत थे 53 साल तक, ये तो नहीं माना कोर्ट ने। और एक और बात बताऊं, आपको पता है जब मूर्तियां प्रकट हुई, सुनिए, अब सुनिए, मूर्तियां प्रकट हुई उसकी गवाही किसने दी थी?
49 में क्या हुआ था? 49 में क्या हुआ था?
यूपी पुलिस का सिपाही था जो वहां ड्यूटी पे था, उसका मजिस्ट्रेट के सामने दिया गया बयान है कि एक अलौकिक दृष्टि मुझे रोशनी दिखाई पड़ी और उसके बाद जब वो रोशनी हटी तो वहां के ऊपर मूर्तियां थी। उस सिपाही का नाम जानते क्या था? अब्दुल बरकत। अब्दुल बरकत को तो रोशनी 49 में दिख गई थी, 2024 तक नहीं दिख रही है। अब सुनिए एक और बात सुनिए, बात एक लाइन और।
मैं बोलूं, लंबा लंबा भाषण हो गया इनका।
बाबरी मस्जिद का पैरोकार कौन है?
Personally
मुद्दई जो लड़ रहा था केस, इकबाल अंसारी। और महानता देखिए राम जन्मभूमि ट्रस्ट की कि इनवाइट इकबाल अंसारी को भी किया, गोली चलवाने वालों को भी, और इकबाल अंसारी आ रहा है। अब कहां बताएं भैया, अब्दुल बरकत से लेकर इकबाल अंसारी तक, जिसे कहते हैं नया मुल्ला प्याज ज्यादा खाता है या गैर मुल्ला प्याज ज्यादा खा रहा है और आंसू निकलवाने के चक्कर में।
ये बड़ी अच्छी बात कही आप।
अब तक तो सोशल मीडिया पर राम मंदिर के नाम पर जो आप विपक्षी नेताओं को रोशनी के लीजिए, आईना दे, जो भी आप दिखा रहे हो, पता नहीं क्या दिखा रहे हैं, बीजेपी के एजेंट बन गए होंगे आप सोशल मीडिया पर, मोदी जी के एजेंट बन गए होंगे और कह रहे होंगे लोग कि अब देखिए ये तो कांग्रेस से इन्होंने दूरी बना ली है। मुझे पता है नवल जी के मन में भी यही चल रहा हो सकता है आपका लिहाज करके सामने में ना बोले।
नहीं नहीं, बिल्कुल।
मैं राम का एजेंट हूं।
तालियां।
मुझे दो तीन बातें कहनी है। पहली बात, सुप्रीम कोर्ट में लगातार कई वर्षों तक इस पर आर्ग्यूमेंट हुई है, उन आर्ग्यूमेंट पर बात की जा सकती है, लेकिन अब उनका कोई रेलिवेंस नहीं बचता है जब सुप्रीम कोर्ट का फैसला आ गया। हम सब पॉलिटिकल पार्टियां, इनकी पार्टी हो, टीएमसी हो, समाजवादी पार्टी हो, कांग्रेस पार्टी हो, इवन एमआईएम हो, ओवैसी साहब की पार्टी, वो भी सब कहते थे जो सुप्रीम कोर्ट का फैसला आएगा हम उसे मानेंगे। तो भाई फैसला आ गया, मानते क्यों नहीं? एक सवाल बड़ा।
निमंत्रण तो
दूसरा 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 अभी हम जो कम्युनल पार्टी जिसको आप मानते हैं, सबसे ज्यादा कम्युनल पार्टी जिसको मानते हैं, जिसने सरेआम कहा कि बाबरी मस्जिद को ध्वस्त हमने किया, आप आज हमारे गठबंधन में आप उसको ले रहे हैं। शिवसेना, उद्धव ठाकरे जी की पार्टी, आज संजय राउत जी से पूछिए, पूछिए कि बाबरी मस्जिद को किसने शहीद किया, वो कहेंगे हमें फक्र है, हमें गर्व है, बाबरी मस्जिद को हमने ध्वस्त किया।
ठीक है, जवाब इसका ले ले।
जो व्यक्ति बाबरी मस्जिद को ध्वस्त करने की बात करता है वो तो सेकुलर हो गया और अयोध्या कम्युनल हो गई।
जवाब दीजिए, एकदम सीधा सवाल है, सीधा सवाल है।
ये बड़ा सवाल है, ये एक बड़ा सवाल है। और अंत में किशोर जी, भगवान राम से परहेज है।
और ये आशुतोष जी भी अग्री कर,
शिव से, एक सेकेंड मेरी बात तो सुनिए।
कौन कहता है भगवान? देखिए गलत बात मत कहिए ना, ये बात अलग है कि आपके विचार और भाषा बदल सकते हैं, लेकिन आप हमको, आप भाजपा को नहीं मानेंगे तो हम रामद्रोही कैसे हो गए?
अरे भाई बात तो पूरी होने दो। अरे भाई मेरी भाषा नहीं बदली, मैं कल भी यही था, आज भी यही, कल भी यही रहूंगा। राम पर अगर सवाल करेंगे तो मैं बोलूंगा, मैं बोलूंगा, मैं बोलूंगा।
आप बताइए ना, नहीं आप बताइए ना, रामद्रोही कैसे हो गए, आप बता दीजिए।
मेरा दो सवाल है। पहला सवाल, अयोध्या से परहेज है, ठीक है, एक सेकेंड, अरे भाई बोलने तो दो।
बिल्कुल नहीं है, उनको जरूरत नहीं पड़ेगा।
बोले बोले बोले।
अयोध्या से परहेज है, ठीक है, और नीतीश कुमार जी से भी परहेज नहीं है, जो कहते थे कि आरजेडी पूरी चोरों की पार्टी है, उनको भी एक्सेप्ट कर लिया, राम को एक्सेप्ट नहीं करेंगे,
हाँ
नहीं, आप देखिए अब कहां से कहां जा रहे
राम को एक्सेप्ट
नहीं, ये कैसे आचार्य जी सही हुआ?
हैं। जो भाजपा के साथ, भाजपा को आगे बढ़ाने में नीतीश कुमार थे, वो तो छोड़
वो एक सेकंड एक सेकंड, आराम से आराम से। वो कह रहे हैं हम जाएंगे, तारीख नहीं बताएंगे, वो जाएंगे अपने टाइम पे जाएंगे वो।
नहीं। अच्छा जाएंगे, सब लोग जाएंगे,
हाँ भाई, ये लालू जी का तो मुझे नहीं पता, लालू जी
जाएंगे
नहीं जाएंगे, बोल दिए नहीं जाएंगे।
ने कहा है कि हम नहीं जाएंगे, नहीं जाएंगे।
नहीं, कभी अयोध्या नहीं जाएंगे।
आपसे पूछ,
नहीं,
नो नो नो,
अब नहीं आपसे,
अगर कोई नहीं, अगर राम मंदिर नहीं
एक सेकंड, एक सेकंड, नहीं नहीं नहीं,
अरे आपके अगर
जाए तो वो रामद्रोही हो
हमसे
नहीं जाएंगे तो
गया।
अरे भाई
उसे क्या हो गया?
नहीं, यह बताइए,
हमसे पूछ के मत जाइए,
आप बोल दीजिए कि नहीं जाएंगे तो
नहीं
मैं कह रहा हूं
क्या हो गया?
प्रमोद जी आप ये बताइए, प्रमोद जी आप ये बताइए
जाएंगे। एक सेकंड, एक सेकंड,
नहीं, वो कह रहे मना कर रहे हैं।
कि अगर कोई अयोध्या
no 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 no,
आप जवाब
नहीं जाए तो रामद्रोही हो गया।
एक मिनट, आशुतोष जी, आशुतोष जी ये
दीजिएगा क्या?
नहीं, मैं आपसे पूछ रहा हूं, मैं आपसे पूछ रहा हूं।
कह रहे हैं कि जाएंगे।
नो, आप दरअसल क्या है ना, आप इस सवाल का जवाब दीजिए कि आप हिंदू धर्म की बड़ी उल्टी व्याख्या कर रहे हैं। अगर मंदिर नहीं जाएंगे तो हिंदू द्रोही हो गए, रामद्रोही हो गए।
मैं जवाब दूं
ना।
हाँ जवाब दीजिए,
ये कौन सा हिंदू धर्म है भाई?
मेरा हक बनता है जवाब देना, मेरा
जवाब दीजिए, हाँ जल्दी से,
ये कौन सा हिंदू धर्म है?
अधिकार है।
ये बच्चे इंतजार कर रहे हैं बहुत देर से अब।
हाँ, मैं आशुतोष जी का जवाब देना चाहता हूं।
हाँ हाँ बोलिए,
पहली बात, शास्त्र की व्याख्या, ज्योतिष की व्याख्या, धर्म की व्याख्या आजकल वो लोग बहुत कर रहे हैं जो राम मंदिर नहीं जाना चाहते हैं।
सभी को पता है कि 22 जनवरी को प्राण प्रतिष्ठा होने वाली है, पर हमारा राम मंदिर तो अभी पूरी तरीके से बना ही नहीं है, तो ये बीजेपी का क्या प्रोपोगंडा है?
जवाब दीजिए सुधांशु जी।
देखिए, मंदिर के जिस स्थान पे कार्य होना है वो पूरी तरीके से बन चुका है।
बैठे बैठे।
और जहां तक विकास की बात है, अभी मंदिर परिसर में 7 और मंदिर बनने हैं, जिसके विषय में प्रधानमंत्री जी ने आज भी बोला है। अयोध्या का और विकास होना है। जैसे 1951 में सोमनाथ मंदिर की प्राण प्रतिष्ठा हुई थी और पूरा परिसर बनकर तो 65 में तैयार हुआ था, इसका कोई लेना देना
कहती हैं कि प्रेजेंट जो भी राम मंदिर को लेकर फैसला आया उसमें प्रेजेंट सरकार का कोई हाथ नहीं है। तो मैं ये पूछना चाहता हूँ, जो राम मंदिर के फैसले आने से पहले जो दंगे होते थे, वो अब राम मंदिर के फैसले आने के बाद एक भी दंगा किसी ने नहीं सुना अब तक।
हाँ
नहीं। बताइए,
क्या इसमें बीजेपी का हाथ नहीं है?
अच्छा,
अच्छा, पहले ये कराते थे।
मतलब दंगे नहीं हो रहे हैं तो इसमें बीजेपी का कोई क्रेडिट नहीं है, सरकार हमारी है।
आखिर
नहीं,
हाँ वो तब ठीक है वो।
लॉ एंड ऑर्डर तो बीजेपी ही संभाल रही है।
मंदिर तो सुप्रीम कोर्ट के आदेश से बन रहा है ना, बन रहा कि नहीं बन रहा?
हाँ
नहीं, बंद तो सुप्रीम कोर्ट से आता है, तो लॉ एंड ऑर्डर तो।
कह रहे हैं कि उस फैसले के बाद कानून व्यवस्था तो उत्तर प्रदेश में बीजेपी सरकार ही देख रही है ना, उसका श्रेय योगी जी को देने के लिए कह रहे हैं वो।
क्योंकि अब टेलीविजन चैनल बहुत हो गए ना, पकड़े जाते हैं जेल जाते हैं, पहले नहीं पकड़े जाते थे,
अच्छा, पहले छुप छुप के ये लोग करते थे।
पहले नहीं पकड़े जाते थे।
मेरा सवाल विपक्षी दल।
मोदी जी को 10 साल लग गए
अच्छा है अपने टाइम, ये
ए भैया,
क्लीन चिट मिलने।
शायद अपने टेलीविजन टाइम पर सबसे बड़ी टिप्पणी है इनकी कि आज का मीडिया ज्यादा कारगर और इफेक्टिव है।
ए सुनिए, नहीं भैया, नहीं भैया, नहीं सुनिए सुनिए सुनिए
मैं तो कह रहा हूं मोदी जी को क्लीन चिट मिलने में मोदी जी को क्लीन चिट मिलने
तालियां बजा दीजिए। आशुतोष जी ने खुद ही स्वीकार लिया।
सुनिए, नहीं सुनिए, अब तो ड्रोन
में 11 साल लग गए।
जय श्री राम सर।
टेक्नोलॉजी आ गई। पहले छतों गुम्मे रखे रहते थे, अब ड्रोन देख लेता है किसके छत पे गुम्मा, वहां बुलडोजर ना चल जाए, इसलिए होना।
अब तुम लोग गलती से अगर नए हो तो सब्सक्राइब करो, वो जो लाल वाला बटन है उस पर अपने जीजा जी फेंक के मारो या फूफा जी, मुझे नहीं पता, बस क्लिक हो जाना चाहिए। अब मैं भी।